नमस्कार मैं वंदनाव का स्वाधत करती हूँ आपके अपने यूटूब चैनल इंडिया खुली खुली पर आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही ज़्यादा यमी टेस्टी साथ ही बेहद हेल्दी नाश्ता यह हमारे अर्भी के पत्ते के पपोड़े अर्भी के पत्तों में बहुत ही अच्छी मात्रा में विटमिन C, विटमिन A, विटमिन B6 वगएरा पाया जाता है जिसकी बज़े से ये पत्ते हमारे लिए काफी ज़्यादा फाइदे मन्द होते हैं इन पत्तों की रैसिपी को खाने के बाद उनके गले में खराश वगयरा रहती है या पेट में भषरी बना जाता है तो इस रैसिपी में बटाया है कि किस तरीके से इनको healthy way में हम बना सकते हैं आपके जले में बिल्कुल भी खराश नहीं आएगी जब आप इस तरीके से इस रेसिपी को ट्राइ करेंगे अगर आपके पत्तों को बनाते समय यानि इन पकोडों को बनाते समय है बैचन हलका सा अंदर से हार्ड हो जाता है तो उसका भी समाधान मैंने इस वीडियो में आप इस नहीं क्लिए है पत्तों को उने अच्य से वश करके ले लिया है यह चाहें तो पक्तों को पोडी जब लियो करके रख सकते हैं उसके पीछे बैक साई में यह दंखल होता है इसको भी हमने कट करके निगाल देना है या आप जानते हैं कि भी बहुत अच्छी सबजी बनत बेल कर लिया है विए हमने अपना मिक्सिंग बाल लिया है अब इसमें मैं दो कटोरी बेसन डाल दूंगी जिस रिए वे इसाफ़ बेल पत्ते लिया है और इसी के साथ ये दूसरी कटोरी अब मैं इसमें टालूंगी एक टी स्पून भर करके ये सफेद नमा एक टी स्पून हल्दी पाउडर एक टी स्पून अमचूर अमचूर आपने टेस्ट के कॉर्डिंग कम या जादा कर सकते हैं जिनको खटा ना पसंद हो वो अमचूर को इसकी भी कर सकते हैं सारी जीनों को सुखा पहले मिक्स कर देंगे अब हम बेशन के लिए मसाला तयार करेंगे उसके लिए हमने छोटा सा ग्राइनिंग जार ले लिया इसमें हम 3-4 हर इमेच डाल देंगे और इसी के साथ 3-4 ये लाल मेच डाल देंगे और ये 20-25 लेसन की क पेल रख लिया है वाश बी कर लिया है इन और आप इसमें डाल आप या बड़ा चमच बरकर यह साबू जी राइच्च इस यह इसी के साथ प्रऊ में डाल रहे हूं, एक टीस्पून बर करके यह साबूत कालिमेच चुछा सा तेश पत्ता ले रहे हूं इसको भी मैं तोड़ कर सके हाँवान देए, सब्सक्राइब करका 25% दोड़ी सा भीक निकल दोड़ ड्यारई खिसके वे लाइचींप हो सिकारते तो निया सिकाफिगरा सरा फाइट, भीक निया लिए साथ जाग्कावान। ये देखिए मसाला हमारा बहुत ही अच्छे से ग्राइंड हो चुका है अब हम इसको बेसन में निकाल लेंगे कि दिए कि सारा मिक्षर हमने इसको इस तरीके से निकाल लिया है थोड़ा सा पानी डाल देंगे हम इसी ग्राइणिंग जाने और डाल करके ले लेंगे अब हम इसमें लगबग आदी कटोरी पानी डाल देंगे अब मैं इसमें डालने जा रही हूँ हाफ टी स्पून ये हींग इसी के साथ हाफ टी स्पून ये अजवाइन जरूर डालिएगा बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है अब मैं इसमें डालने जा रही हूँ लगबग दो बड़े स्पून धर करके ये मस्टर्ड ओयल मस्टर्ड लगबग हम पानी डाल चुके थे, अब हम इसमें डालने जा रहे हैं, एक कटोरी पानी और थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे, अब हम इसका एक स्मूथ सा बैटर त्यार करेंगे, यह देखे इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाएंगे, एक साथ सारा पान कि अब एक में घोल त्यार किया है इसको अपने पत्ते के उपर डाल देंगे और अच्छे से चारो तरफ इसको फैला देंगे तहिए आप चाएंए तो हातों की नदद से या पिसी बृश के मदद से इसको फैला सकते मैं इसको हातों सरी मही लगा रही हूं दिखें हातों से तो प्लख़द i a раск up टृघ्ट करते लगता सजांक धष्टित कि इसी तरीके से चार से पांस पक्तों पर हम यह अपना बैटर लगा लेंगे त्रीकि चार से प्रस्तों पणनें चेसे बैटर चारो तरफ लगा लिया है आज मुद कुर इस तो देंगे और या दिखाक लगाँए द् केरे इस तरीक इसे अपट्री के बेशन लगा देंगे और बैक साइड के तो एक भी इसे पके से लिए पसे लगा देंगे और उन्हसि तरीके से पर शाओं नाना है आप इसमय नीछे से थोड़ा सा ठाइट कर ना इस तरीके से से हम ढुल बनाते हैं है उसी तरीके से माहले पर अप्तों करते चले जाएंगे इस तरीके से में मो कि अब वहुत हसे इसको तर दोर में साइड में इसको ऐसे मोड देंगे अगर यहां पर आपको बेशन कम लगे थोड़ा सा बेसन और डाल दीजिए निकल रहा है और इसी तरीके से कर लेंगे किसीट तरीके से हम सारे पत्तों को बेशन लगाकर की फोल्ड कर लेंगे किरीए यहां पर सारे रोर्स हमारें तयार हो चुके हैं हमने इसको reviewầu ब्राब लिया है उसमें रख लिया है उसको इसके उपर रख देंगे अब गैस का फ्लेम मेडियम कर देंगे और इन रोल्स को लगवग 10 मिनट तक के लिए हम स्टीम होने देंगे आप इन रोल्स को कड़ाई में कोई जाली स्टैन रख कर भी इस तरीके से स्टीम कर सकते हैं हमारे पास यह स्टीमर है तो हम इसका यूज कर रहा है इसमें बहुत ही जल्दी आसानी से हमारा काम हो जाएगा अब दस मिनट के लिए हम इसको छोड़ देंगे यह देखिए लगवग 15 मिनट हो चुके हैं अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे यहां पर यह देखिए बहुत ही अच्छे से सारे जो हमने डोल बनाये थे पत्तों के वह स्टीम हो चुके हैं अब हम इनको ठंडा करके निकाल लेंगे पत्तों को ठंडा करने के बाद हमने एक चौकिं बोर पर निकाल लिया है अब इनको कट करना है इनको हम लगब एक उन्च के पीसे में कट करेंगे यह देखिए हमने यहां पर यह कट करके रख भी लिये हैं यह देखिए इसी तरीके से हमें इनको कट करना है इसी तरीके से हम सारे पत्तों को कट कर लेंगे अगर आपके पत्ते बहुत ही अच्छे से स्टीम हो चुके हैं तो उनका कलर इस तरीके से डार्क ग्रीन हो जाएगा और इस तरीके की जब आप ये रेसेपी ट्राइ करेंगे यानि कि जब आप खाएंगे तो आपके गले में खराज बिल्कुल भी नहीं आएगी साथ ही हमने इसमें अजवाइन और हींग का भी इस्तमाल किया है जिसकी वज़े से यह हमारे पेट में बिल्कुल भी भारीपान नहीं आने देगा आप पटा पट से सारे पत्तों को अपने कट कर लेंगे कि अपके खुके है अब इनको उनको फालभी कर एंगे आप चाहें तो इनको डी कर सकते लेकिन को स्ट्रीं कि टांडि भी अच्छे से पका लिया है तो आप हम इनको करेंगे शल्यू फ्राइए किके उपर हमने अपना पैन रख लिया है अब हम इसमें शायलो ट्राइब करेंगे अपनी जैसीपी को यह देखिए थोड़ा सा ओल हमने इसके ऊपर अल्रडी डाल लिया है यहां पर भी हमने मस्टर्ड ओयल का ही इफ्तमाल किया है इसी तरीके से हम इसको अच्छे से से शेक यह लिए छितना अच्छा कलाड आया है अगर मैं आपको पासी दिखाते हूँ अब हमें को सफ कर लेंगे यह लिजिए मैंने अपने टेस्टी और यमई पकोडों को सर्फ कर लिया है इसके साथ मैंने आज सॉस रख कर रहे हैं आप इसको इंज्वाय कर सकते हैं सॉस के साथ या खटी मीटी किसी भी प्रकार की चटनी के साथ मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताइएगा जरू साथी बिल आइकन जरूर दबा आपर दो आपको वाचें एकन लूज कर आप कर दो है कि नरूट वाचें रवकर वाचें घरूज है